दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शिखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों फाइनली अक्टूबर में जारी हो सकता है पुलिस भर्ती का आदेश। तो कब से सुन रहे हैं कि आ रही है आ रही है। तो दोस्तों अब आप लोग सच में तैयारी करने में लग जाइए, क्योंकि कितना परसेंट चांस है अक्टूबर में जारी होने का, तो 99%। हालांकि एक परसेंट आप मान सकते हैं कि अक्टूबर कि नवंबर में विज्ञप्ति जारी हो। अब दोस्तों भर्ती तो आनी है, जैसे एक बाढ़ आई थी, मतलब उस टाइम बहुत सी भर्तियाँ आई थी दो हज़ार पंद्रह सोलह के टाइम, तो वो सब वो ये वाला टाइम है अब जो 2020-21, इसमें बहुत सी भर्तियाँ आपको देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसको पढ़ के बताता हूँ। और हाँ दोस्तों, आज शाम को आप लोग तैयार रहना, आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिस सेट अपलोड किया जाएगा, तो आप वो उसमें बात करेंगे। चले इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले देहरादून आगामी माह में पुलिस के सिपाही पद पर 1500 पदों पर भर्ती के लिए आदेश जारी हो सकते हैं। तो सबसे पहले भी 1500, 1700, 3000 ये आ रहा था। उसके बाद दोस्तों बीच में न्यूज आई कि ट्रैफिक पुलिस की जो है भर्ती वो अलग से हो गई, जो 312 पदों पर है वो अलग से आएगी। तो इसमें दोस्तों जो सरकार है अब इनको इनकी जो है पैसों की बचत भी होगी, क्योंकि एक ही साथ भर्ती करा देंगे तो सब कुछ कराना होता है, फिजिकल, रिटर्न एग्ज़ाम, मेडिकल, बाकी सब कुछ कराना होता है। तो इसलिए शायद एक ही साथ यहीं से ट्रैफिक पुलिस भी के जवान भी मिलेंगे, इसके अलावा सिविल पुलिस के भी जवान मिलेंगे, फायर के भी और एसआई की भी भर्ती इसी में आपको शायद देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर भी दिया हुआ है हेड कांस्टेबल के दरोगा और कांस्टेबल के हेड कांस्टेबल बनने के बाद खाली होंगे करीब 1500 पद। इसके साथ ही इंटेलिजेंस के दरोगाओं को भी जल्द प्रमोशन मिल सकता है। इसके बाद पूर्व में सिविल पुलिस और अब इंटेलिजेंस के नए इंस्पेक्टरों को तैनाती का रास्ता साफ हो गया है। दरअसल पिछले दिनों शासन के आदेश पुलिस मुख्यालय ने हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के प्रमोशन संबंधी आदेश जारी किए थे। शासन ने एक माह के भीतर इन दोनों पदों पर प्रमोशन प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए थे। ऐसे में नियत समय पर ही पुलिस मुख्यालय ने आदेश जारी कर दिया। इनमें 100 हेड कांस्टेबल को दरोगा, अब हेड कांस्टेबल से तो सीधे दरोगा बन जा रहे हैं, सीधे एसआई बन जा रहे हैं, एएसआई भी नहीं, सीधे एसआई। तो ये बहुत अच्छी बात है, अगर आप भी अगर हेड कांस्टेबल हैं तो सीधे एसआई बनेंगे तो कितनी खुशी की बात है। और 1200 कांस्टेबलों को हेड कांस्टेबल बनाया जाएगा।
पुलिस मुख्यालय से मिली जानकारी जानकारी लिखा है के अनुसार यह प्रक्रिया जल्दी ही पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद अक्टूबर माह में रिक्त हुए पंद्रह सौ पदों पर सिपाहियों की भर्ती की जानी है। आईजी कार्मिक पुष्पक ज्योति ने बताया कि आगामी पाँच दिनों में इंटेलिजेंस के बत्तीस दरोगाओं को भी प्रमोशन दे दिया जाएगा। इसके बाद सभी को तैनाती कर दी जाएगी। इन सब प्रक्रिया में एक से डेढ़ सप्ताह का समय लगना है। अधिकारियों के साथ मंथन के बाद नई भर्ती प्रक्रिया का मसौदा तैयार कर लिया जाएगा। तो अब दोस्तों फाइनली आपको भर्ती देखने को मिलेगी। मुख्यालय ही देगा रेंज को इंस्पेक्टर। पिछले दिनों सब इंस्पेक्टरों के प्रमोशन के बाद तय हुआ कि रेंज स्तर पर ही इन्हें तैनाती दी जाएगी। अब मुख्यालय में ही ये जिम्मा अपने हाथों में लिया है। मुख्यालय दोनों रेंज को इंस्पेक्टरों को आवंटित करेगा। इसके बाद रेंज स्तर से पोस्टिंग पर भेजा जाएगा। अब दोस्तों जो लोग अभी तक सच में तैयार नहीं थे, नहीं मान रहे थे कि भर्ती अक्टूबर में नहीं, कब तक आएगी, कब तक आएगी, तो थोड़ा दोस्तों आप लोग अपनी तैयारी को और अच्छे से आप कर सकते हैं, फिजिकल और रिटन एग्ज़ाम दोनों की। और बाकी आप लोग दौड़ तो वैसे भी रहे होंगे, और भी भर्तियां हैं जैसे आर्मी या फिर और भी जो आने वाले टाइम में एसएससी जो भी है, तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। और शाम को दोस्तों प्रैक्टिस सेट अपलोड होगा, आप उसे भी ज़रूर देखिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.